हेलो फ्रेंड्स, essay writing के नए लेसन में आपका स्वागत है। मैं हूं Dharmendra और आज हम essay writing का जो फोर्थ लेसन है वो उस पर चर्चा करेंगे। साथ ही साथ आपको ये वीडियो देखने से पहले मेरा ये रिक्वेस्ट होगा कि आप पहले के जो वीडियो हैं एक दो तीन बनाए हुए हैं उनको ज़रूर देखें ताकि आप ज़्यादा उसका फ़ायदा उठा पाओ। तो हम शुरू करते हैं। और जैसे कि हमने बात की है कि essay writing में ऐसे मतलब कुछ ऐसे हैं जो मैंने लिखे हैं एग्ज़ाम के दौरान, प्रैक्टिस के दौरान, और कैसे अच्छे से लिखे जाते हैं, उनकी प्रैक्टिस कैसे की जाती है, उसी कड़ी में ये आगे का लेसन होगा। तो आज हम बात करेंगे, जैसे कि इसमें मैंने एक ऐसे चुना है, ऐसे का टाइटल है यदि हमें भविष्य के विनाश से बचना है तो विकास की दिशा को बदलना होगा। तो इसमें पढ़ के आसानी से ये समझ में आ रहा है कि इसमें मुख्य रूप से जो समस्याएं हैं कि कैसे हमारा डेवलपमेंट जो अभी चल रहा है प्रेजेंट में, उसके साथ कैसी जो प्रॉब्लम आ रही है, इन्वायरमेंट को लेकर प्रॉब्लम आ रही है, सस्टेन डेवलपमेंट जो हो रहा है उसको लेकर कुछ समस्याएं आ रही हैं, तो उनके बारे में हमें बात करनी होगी। साथ ही साथ हमें डेवलपमेंट को कैसे इको फ्रेंडली बनाना है, कैसे संसाधनों का सही उपयोग करना है, उस पर हमें चर्चा करनी होगी। तो सबसे पहले जैसा कि ये बात है हमने की है कि कोई भी आपको जब भी ऐसे तैयार करना हो तो उसका आपको एक रफ़ आइडिया तैयार करना होगा, रफ वर्क तैयार करना होगा कि एक एक खाली पेज लेके उसमें सबसे पहले जो आपके माइंड में उस ऐसे को लेकर जो विचार है उनको आप अपने कागज़ पे लिखो। और लिखने की प्रक्रिया में आपको ये ध्यान रखना है कि सबसे पहले आपको ऐसे का टाइटल जो है वो एक खाली पेज में जैसे रफ कॉपी में होता है, उसमें खाली पेज पर आपको कोशिश ये करनी है कि सबसे ऊपर जो टाइटल होता है ऐसे का वो लिखना है। इसमें मैं बार बार ये जोर दे रहा हूँ कि आपको ऐसे का टाइटल सामने क्यों रखना है, क्योंकि जब तक ऐसे का टाइटल आप लोगों के सामने नहीं होगा तब तक आपके मन में सही विचार नहीं आ पाएंगे। तो आप सबसे पहले आपको जो भी ऐसे का टाइटल है उसको ऊपर एक लिख लेना है और उसके बाद में उस पर विचार करना है कि जो इंट्रो पार्ट है, कि आपका जो इंट्रोडक्शन पार्ट होगा उसमें आपको क्या लिखना है। इसमें आपको कहानी लिखनी है या स्टोरी लिखनी है या आपको पोएम डालनी है या फिर कोई भी मतलब एक तरह से आपके पास डाटा हो सकते हैं कि इंटरनेशनल डाटा हो सकते हैं या इंडिया में कोई रिपोर्ट पब्लिश हुई है उससे रिलेटेड, तो आप उसको डाल सकते हो। वो आपकी चॉइस है कि आपको कहानी से शुरू करना है या पोएम से शुरू करना है। इसमें ज़्यादा चिंता करने की बिल्कुल भी बात नहीं है। सिंपल कोटेशन से आप शुरू कर सकते हो और इनमें से कोई भी चीज़ आपके पास नहीं हो तो फिर भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसके बावजूद भी अच्छे मार्क्स लाए जा सकते हैं। लेकिन अच्छे और अच्छे इम्प्रूव करना है हमें तो मार्क्स बढ़ाना है। एक एक जो मार्क्स है उसका महत्व आप जानते हो मेंस के एग्ज़ाम में और फाइनल जो आपकी लिस्ट बनती है उसमें, तो हमें उसी हिसाब से बढ़ना है। और जैसे कि फिर आगे हमें बढ़ना है कि बॉडी पार्ट को हमें कैसे लिखना है।
बॉडी पार्ट पे आपको ध्यान रखना है कि ऐसे क्या होना चाहिए, मल्टी डायमेंशन होना चाहिए, विविधतापूर्ण होना चाहिए, कहने का मतलब है। और विविधता कैसे प्रदान करेंगे, हम पहले भी बात कर चुके हैं कि कोई भी जो ऐसे होता है उसको अलग अलग थीम पे हम लिख सकते हैं। जैसे इस ऐसे की है डिमांड है कि हमें डेवलपमेंट कैसा करना है और हमारा आज का डेवलपमेंट कैसा है, तो हमें सबसे पहले उसकी समस्या ही बतानी है कि कैसे मतलब ऐतिहासिक प्रॉब्लम है उसमें। मतलब सबसे पहले जो हमें एक थीम बॉडी पार्ट में शुरू करनी है, आप इसको याद कर सकते हो कि हमें सबसे पहले हिस्टोरिकल मतलब पॉइंट ऑफ व्यू से आपको लिखना है, फिर आपको मतलब लिखना है कि यदि इससे सोसाइटी वाला कोई पॉइंट जुड़ पाए, इससे ज्योग्राफी का कोई पॉइंट जुड़ पाए, और इसके बाद में जैसे इसमें पॉलिटी वाला कोई पॉइंट पॉइंट जुड़ सकता है, गवर्नेंस का पॉइंट इसमें जुड़ सकता है। तो आपके जितने भी जीएस के चार पेपर है वहाँ से आप इन पॉइंट को उठा सकते हो यदि याद नहीं रखें। यदि या, सिंपल वे में आपको याद रखना हो तो अपनी जो अंगुलियाँ हैं, दस अंगुलियाँ हमारे पास, इन पे आप डाल सकते हो कि मुझे सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक और विज्ञान, इन्वायरमेंट, ethics, इन सब चीज़ों को लेकर मुझे ऐसे के बारे में बात करनी है कि मेरे ऐसे में जो भी ऐसे के बारे में पूछा गया है उसमें जितने भी आयाम होंगे उनमें मुझे उन पर बात करनी है सब पर। और जैसे इसमें समाधान की हम बात करेंगे, समाधान की यदि बात करते हैं बॉडी पार्ट का, जैसे इसमें दूसरा पार्ट बन सकता है कि इसमें क्या आपके पास समाधान है, तो या मतलब क्या आपके पास सॉल्यूशन है। सॉल्यूशन पार्ट को भी आपको मल्टी डायमेंशन अप्रोच से लिखना है। जैसे आपके पास मतलब साइंस एंड टेक का कोई एग्जांपल हो कि हाँ इसका ये सॉल्यूशन है, आपके पास सोसाइटी का कोई एग्जांपल हो, आपके पास किसानों का कोई एग्जांपल हो, और नवाचार हो, नीति आयोग की कोई रिपोर्ट हो, मतलब गवर्नमेंट स्कीम जो है उनको आप बहुत अच्छे से आप उनको डाल सकते हो। और नई नई आइडिया जो भी आपको लगता है कि ये करंट अफेयर में या कहीं और आपने पढ़ा है, चर्चा की है, कोई मूवीज़ का कोई आप एग्जांपल दे सकते हो, कहीं से भी, जैसे सोशल मीडिया का कोई ऐसे हो तो आप अभी जो हाल ही में एक हॉलीवुड की मूवी आई है सोशल डिलेमा, आप उसका निश्चित रूप से कोट कर सकते हो। उसमें जो भी नैतिक दुविधाएँ बताई हैं, कैसे जनरेशन को या युवा जो पीढ़ी है उसको सोशल मीडिया के माध्यम से कैसे नुकसान हो रहा है, कैसे उसके सामने नैतिक मुद्दे उभर कर आ रहे हैं, वो आप उनका कोट कर सकते हो, उसमें कोई बुराई नहीं है। कोई आपने बुक पढ़ी है उनका आप कोट कर सकते हो, कहीं की भी कि आपने कोई केस स्टडी लिखी है तो वो कर सकते हो। और लास्ट में फिर जो कंक्लूजन होता है, कंक्लूजन पर हम बात कर चुके कर चुके हैं। जैसे कि हिंदी मीडियम में इसको जैसे हम बोल सकते हैं कि निष्कर्ष कैसा होना चाहिए आपका, और निष्कर्ष में आपको यही बात ध्यान रखनी है कि ऐसे को अब दोबारा से शुरू नहीं करना है। आपको जो ऐसे आपका मतलब एंड होने की तरफ है तो उसमें आपको ये कोशिश करनी है कि आपको अब कंक्लूड करना है। कंक्लूड करने के लिए आप ये बोल सकते हो कि जो भी आपने ऊपर समस्या गिनाई है तो आप एक चेतावनी दे सकते हो। इस मुख्य रूप से जो इन्वायरमेंट की इशूज़ को लेकर होते हैं उसमें आप एक चेतावनी भरे लहजे में लिख सकते हो कि यदि ऐसा हम नहीं कर पाते हैं तो आने वाला वक्त जो होगा वो मतलब एक तरह से खतरनाक होगा, जिसके रूप हमने देखे भी हैं कि क्लाइमेट चेंज की वजह से क्या घटनाएँ घट रही है, तो उसके बारे में आप बात कर सकते हो। उसमें फिर आप जोड़ सकते हो एसडीजी लक्ष्यों को आप जोड़ सकते हो, ये अच्छा एक मतलब सजेशन हो सकता है। इसके अलावा आप उसमें कुछ फ्यूचरिस्टिक कोई आइडियाज़ हो, नवाचार हो, उसको आप मतलब बता सकते हो। और एंड में आपके पास कोई कोटेशन हो, अच्छा सा प्यारा सा कोई कोटेशन हो, कोई छोटा, तो आप उसको इस्तेमाल कर सकते हो। कोई अच्छा दार्शनिक विचार हो तो उसको उपयोग में लेना हमेशा ऐसे में अच्छा माना जाएगा। तो अब हम बात करते हैं जो भी मैंने ये रफ आइडियाज़ आपको बताए हैं कि आपको आराम से कम से कम हमारे पास एक ऐसे को लिखने के लिए कम से कम डेढ़ घंटा होता है, हाँ वन एंड हाफ आवर होता है। तो उसमें आपको डिवाइड कर लेना है कि मुझे कम से कम है ना उसमें 20 से 25 मिनट है ना, 20 से 25 मिनट आपको रफ वर्क में लगानी है और वो प्रैक्टिस आपको घर पे करनी है। आराम से धीरे धीरे जब प्रैक्टिस करना शुरू कर दोगे तो आपका ऐसे एकदम लगेगा कि उसमें काफ़ी नए आइडियाज़ होंगे। उसमें केवल एक ही पक्ष नहीं होगा, उसमें कई सारे पक्ष आप शामिल करोगे तो आपका ऐसे बहुत अच्छा हो जाएगा। जैसे कि अभी जो भी हमने रफ कार्य तैयार किया है उसको हम अप्लाई करते हैं कि एक अच्छा ऐसे कैसे लिखा जाना चाहिए। एक तो सबसे पहले हमें ध्यान रखना है कि ऐसे का स्ट्रक्चर जो है उस पर गौर करना है। स्ट्रक्चर का मतलब होता है कि आपकी ऐसे की संरचना क्या है। संरचना में आपको बताना चाहूँगा कि जो जैसे ये लाइनें दोनों तरफ ये लाइनें दे रखी है, जो हाशिया है दोनों तरफ जैसे ये लाइनें दे रखी है, आपको बिल्कुल भी लाइन से बाहर नहीं लिखना है। जो भी आपको लिखना है इन दो लाइनों के बीच में लिखना है। यहाँ जैसे कुछ भी नहीं लिखना है, कोई अंक नहीं लिखना, कुछ रफ को कार्य नहीं करना है, क्योंकि ये यूपीएससी मार्क्स काटती है। जैसे कि हाल ही के दिनों में यूपीएससी साफ चेतावनी भी देती है कि आपको यहाँ नहीं लिखना है, तो आपको इस चीज़ को गौर करना है। और साथ ही साथ आपके पैराग्राफ वगैरह है उनको एकदम साफ सुंदर और त्रुटि से रहित बनाना है, तो वो आपको कोशिश करनी है, उसका आपको ध्यान रखना है। जैसे कि हमने बात की है कि सबसे पहले आपको टाइटल को ढंग से समझना है और टाइटल के अकॉर्डिंग आप फिर कोई पोइम या कोई आप कोटेशन या कहानी इस्तेमाल करनी है आपको। जैसे कि मैंने शुरू किया है कि आज हर व्यक्ति लगा है इस भौतिकवादी युग की अंधी दौड़ में, बिना सोचे समझे अंतिम विकास की होड़ में। लूट रहा है मानव हर तरफ इस प्रकृति को पूरा करने अपने हजारों सपनों को, छोड़ चुका है प्रकृति का संग कहीं और, अब तो मानव बढ़ चुका है स्वयं अपने विनाश की ओर। मतलब ये एक आप जोड़ सकते हो कि टूटी फूटी कोई भी पोइम बन पाए आपकी, वो बहुत अच्छी मानी जाती है, क्योंकि इसमें एक एक तो ये होता है कि हमारी एक मौलिकता दिखती है, मौलिकता का फ़ायदा मिलता है, क्योंकि एग्जामिनर को भी ये लगेगा कि ये पोइम आपके द्वारा लिखी गई है, तो उसका आपको निश्चित रूप से अच्छे मार्क्स मिलने वाले हैं और एग्जामिनर को भी नया पढ़ने को मिलेगा, तो वो इस चीज़ से खुश होगा कि आप में मौलिकता है और नवाचार भी है। और एक ये भी संदेश जाएगा कि आपको जैसे कि एग्ज़ाम में प्रेशर काफ़ी होता है, तो कहीं ना कहीं ये एग्जामिनर को दिखाएगा कि आप प्रेशर को भी आसानी से झेल पा रहे हो और वहाँ पे एग्ज़ाम में बैठ के आप मतलब कोई चीज़ क्रिएट कर पा रहे हो। तो मैं ये कोशिश करता हूँ कि अपने पहले ऐसे में एक कुछ ना कुछ ऐसे क्रिएट करने की कोशिश करता हूँ, फिर दूसरे ऐसे में इतना टाइम नहीं होता कि उसको क्रिएट कर पाएँ, तो उसमें ये हो सकता है कि कोई कहानी पहले से पड़ी हो या कोई कोटेशन हो, उसको आप इस्तेमाल करो। तो मेरे हिसाब से जो बेस्ट आइडिया है वो आप ये कर सकते हो। ये बहुत आसान भी होता है, इतना कोई बड़ा काम नहीं है कि हम कोई छोटी मोटी पोइम नहीं कर पाएँ। तो मेरा तो ये हमेशा से रहा है कि हमेशा ही चारों बार मेरे ऐसे में अच्छे मार्क्स आए हैं, यूपीएससी ने अच्छे मार्क्स दिए हैं, तो मैं बता सकता हूँ कि सतत रूप से मेरे मार्क्स हमेशा ही मतलब 131 से ऊपर आए हैं। एक बार 157 रहे जिस समय मैंने कुछ कविताओं का उपयोग किया था, तो मेरे हिसाब से अच्छा है। लेकिन यहाँ पे ये भी ध्यान रखना है कि हमें इसका बेजा इस्तेमाल नहीं करना है कि बहुत ज़्यादा कोटेशन, बहुत ज़्यादा पोइम्स, बहुत ज़्यादा दार्शनिक विचारों को हम बार बार डाल रहे हैं, तो वो भी नहीं करना है। जैसे ये देखा गया है कि जैसे हिंदी लिटरेचर का कोई विद्यार्थी होगा तो वो उसमें ज़्यादा मतलब पोइम वगैरह डालेगा या ज़्यादा दोहे डालेगा, तो वहाँ पे उतने अच्छे इफेक्टिव नहीं होगा, क्योंकि हमें एक सामान्य तरीके से लिखना है। यही बात इस पर लागू होती है कि कोई भी अन्य सब्जेक्ट का ज्ञान ऐसे में नहीं डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। कुछ कुछ जगह हम कुछ कोटेशन या इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा नहीं डालना है। अब यहाँ पे हमने बात की कि इंट्रोडक्शन पार्ट को कैसे शुरू करना है, तो ये टाइटल के अकॉर्डिंग था, उसके हिसाब से हम आगे बढ़ते हैं। फिर मैंने अपना जो इंट्रोडक्शन का पहला पैरा थोड़ा से जोड़ के मैंने बनाया कि कैसे मतलब ये जो पोइम है कैसे इस पर लागू होती है इस ऐसे के टाइटल पर, कि उप उपयुक्त पंक्तियाँ आज मानव के अंतहीन विकास के बारे में कहानी बयान कर रही है, जहाँ मानव इस भौतिकवादी युग में बिना प्रकृति का ध्यान रखे सिर्फ अपने हितों की पूर्ति में लगा हुआ है। हाल ही के दिनों में ऐसे अनेक उदाहरण सामने आए हैं जहाँ प्रकृति शोषण के नकारात्मक परिणाम सामने आए हैं, जैसे चेन्नई जल संकट, केरल का मुंबई बाढ़ और दिल्ली शहर का वायु प्रदूषण आदि। देखो, हमने कोशिश की थी कि इंट्रोडक्शन पार्ट हमें तीन पैराग्राफ में लिखना है, लगभग एक से डेढ़ पेज में लिखना है। तो यहाँ पे मैंने ये शुरू किया कि पहला पैराग्राफ पोएम से रिलेटेड किया, ऐसे के टाइटल को जोड़ा ताकि वो बिखरा हुआ नहीं लगे। शुरू से ही अपना ऐसे बंधा हुआ होना चाहिए, कनेक्टिंग पैराग्राफ में होना चाहिए, पढ़ने वाले को एक फ्लो नजर आना चाहिए कि स्टोरी की तरह। ये ऐसे की सबसे अच्छी खासियत होनी चाहिए कि आपका ऐसे स्टोरी की तरह एक फ्लो लिए हुए हो, उसमें थोड़ा जीवंतता हो। ऐसा नहीं कि जीएस के आंसर में हम क्या करते हैं, कीवर्ड का इस्तेमाल करते हैं, बुलेट पॉइंट में इस्तेमाल करते हैं, या छोटे छोटे पैराग्राफ में उसको जल्दी से हम ख़त्म करने की कोशिश करते हैं। लेकिन यहाँ पे ऐसा लगता है कि आपके पास एक अभिव्यक्ति की आज़ादी है, तो उसका आप पूरा इस्तेमाल करो, ये आपके लिए बहुत अच्छा होगा। फिर हम आगे बढ़ते हैं कि इंट्रोडक्शन का हमने आगे बताया, और फिर जैसे मैंने एक एग्जाम्पल को रिपोर्ट मैंने डालने की कोशिश की हाल ही में कि एक अर्थ ओवरशूट डे के दिन था, और उसमें रिपोर्ट या कुछ आप उसमें आसानी से आप डाल सकते हो। तो हमने ये कोशिश की कि जो जो भी इंट्रोडक्शन पार्ट है उसमें हम तीन पैराग्राफ में उसको ख़त्म कर दें। ठीक है, फिर यहाँ से देखो बॉडी पार्ट शुरू हुआ है, और बॉडी पार्ट में मैंने कहीं भी नहीं लिखा है कि यहाँ पे मेरा बॉडी पार्ट यहाँ से शुरू हो रहा है। वो अपने आप कोई हेडिंग नहीं देनी है आपको, बिना हेडिंग दिए ही आपको, जैसे हमने बात की कि जब भी हमें बॉडी पार्ट शुरू करना हो तो ऐसे की डिमांड के अनुसार सबसे पहले हमें हिस्टोरिकल बैकग्राउंड से हमें लिखना चाहिए, फिर सोसाइटी जो भी हमारे जीएस के पॉइंट है वो याद रखो तो आसानी से आपका ऐसे फिर अपने आप विविधता प्रदान पूर्ण हो जाएगा, तो वो ध्यान रखना है आपको। तो जैसे मैंने यहाँ पे हिस्टोरिकल बैकग्राउंड से शुरू किया है और फिर उसमें जो भी मुझ मेरे पास एग्जाम्पल थे, आपको ये कोशिश करनी है जो भी थीम है उसमें आपको जो भी आपने बोला उसके पक्ष में आपको डाटा दे देने हैं। जैसे यहाँ पे ऐतिहासिक बैकग्राउंड से मैंने जोड़ के लिखा है तो उसमें मैंने कुछ ना कुछ इस्तेमाल किया है, वो भी आप, आप कर सकते हो। ये एक पैराग्राफ ऐतिहासिक बैकग्राउंड का हो गया। दूसरे पैराग्राफ में आप जाओगे तो ये इंडस्ट्रियल जो रिवोल्यूशन थी वहाँ से कैसे पोल्यूशन की समस्या आ गई, कैसे डेवलपमेंट की कुछ समस्या आई, वो हमने लिख दी। तो ये भी दूसरा पॉइंट भी थोड़ा सा हिस्टोरिकल और इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन से जुड़ा हुआ है। उसके बाद में हम देखो सोसाइटी वाला पॉइंट हो गया, आप इजीली कोरिलेट कर सकते हो। आपको यदि सिलेबस जीएस के पार्ट आपको अच्छी तरह याद हो तो आप देख सकते हो कैसे ऐसे कनेक्टिविटी में आगे बढ़ रहा है। फिर ये सोशल पक्ष ले लिया, उसमें भी हमने एग्जाम्पल दे दिया कैसे मतलब कौन ज़्यादा कार्बन उत्सर्जन कर रहा है या कौन डेवलपमेंट में ज़्यादा मतलब इन्वायरमेंट को लेकर समस्या पैदा कर रहा है, उसको आप एग्जाम्पल के रूप में देख सकते हो। फिर अगले पैराग्राफ इसमें काफ़ी ज़्यादा आपको एग्जाम्पल मिलेंगे। हर एक पैराग्राफ में आपको कोशिश करनी है कोई करंट एग्जाम्पल, कोई केस स्टडी हो, कोई आपके पास नए नवाचार आइडिया हो, वो आप निश्चित रूप से उसके साथ जोड़ो। फिर आप आगे बढ़ोगे तो जैसे एक जनसंख्या का पॉइंट हो गया, सोसाइटी में एक जनसंख्या का भी है, हर डेवलपमेंट में जनसंख्या ही सबसे मूल विषय है कि जो देश जिनमें ज़्यादा जनसंख्या है, संसाधन कम है, तो उनमें डेवलपमेंट की काफ़ी समस्याएं हैं और वो कैसे फिर इन्वायरमेंट को, प्रकृति का शोषण करेंगे, उसमें बहुत सारी समस्याएं हैं। तो आप इसमें देख सकते हो एक जनसंख्या और नगरीकरण औद्योगिकरण सब मिलके कैसे मतलब इसको नुकसान पहुंचा रहे हैं। तो लेकिन ये कोशिश करनी है कि ऐसे की डिमांड से हमें नहीं भटकना है, कहीं ऐसा ना हो कि ऐसे की मूल दिशा से आप भटक जाओ। तो आपको बार बार ये कोशिश करते रहना कि अपने टाइटल को नज़रों के सामने रखना और उसको बार एक दो बार पढ़ते रहना। बीच बीच में जब आगे बढ़ो, बॉडी पार्ट शुरू करो तो पढ़ना, फिर दो चार पैराग्राफ लिख लिए फिर पढ़ना, ताकि आप ना कनेक्टिविटी उसके साथ बनाए रखो हमेशा। ये आपको कोशिश करनी है। और आज आपको ये चिंता भी नहीं करनी है कि ऐसे को आप पढ़ना चाहो तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका पीडीएफ लिंक भी डाल दूंगा, आप बिल्कुल उसको वहाँ पढ़ सकते हो। और यहाँ पे जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ उसको आप समझने की कोशिश करना कि कैसे इजी वे में आपको एक ऐसे लिखना है। फिर देखो अगली थीम जो है इकोनॉमिक्स की मैंने डालने की कोशिश की है कि इकोनॉमिक्स और डेवलपमेंट का क्या संबंध है, उसमें भी आपको जो भी एग्जाम्पल देखने वो मिल जाएंगे। फिर जलवायु वाला मामला है कि कैसे जलवायु और ये आजकल जो जलवायु की घटनाएं हो रही है ग्लोबल वार्मिंग के कारण कैसे साइक्लोन और जो फ्लड आ रही है, फ्लैश फ्लड आ रही है, उसके एग्जाम्पल आपको मिल जाएंगे। ये ऐसे थोड़ा पिछले साल का है तो आप अपने करंट एग्जाम्पल इसमें डालना, आपको उसमें कोशिश करनी है। देखो आप इसमें देख सकते हो जगह जगह मैंने एग्जाम्पल का इस्तेमाल कर रखा है, वो एग्जाम्पल आप बिल्कुल डालना आपको, जैसे भी आपको लिख पाओ उसमें। फिर आगे देखते हैं, यहाँ पे भी देखो एग्जाम्पल है, उदाहरण के लिए अल नीनो ने सूखे वर्ष के कारण, मतलब ऐसा एग्जाम्पल हो सकता है। फिर इंटरनेशनल कोई एग्जाम्पल हो, वो जैसे जल संकट का एग्जाम्पल हमने दे दिया इसमें। और फिर आगे हम देखते हैं कि इसी कैसी जो इंटरनेशनल जो संस्थाएं हैं वो उनका हम रोल दिखा सकते हैं, वो कौन सी रिपोर्ट के माध्यम से डेवलपमेंट के बारे में इनके बारे में बता रही है। तो आपको पूरी कोशिश करनी है। और यहाँ पे मैं थोड़ा ये भी बताना चाहूँगा, ज़रूरी नहीं है मेरा ये ऐसे एकदम परफेक्ट लिखा जाए, हो सकता है मैं भी किसी एक दिशा में बह जाऊँ, लेकिन ये गलतियाँ मैं फिर अपनी देखता हूँ कि कहीं मैंने ऐसे को कहीं एक ही दिशा में तो नहीं मोड़ दिया है। मैं कोशिश करता हूँ फिर अपने ऐसे में गलतियाँ निकाल कर उसको संतुलित में लाने की, और एटलीस्ट जब हम एग्जाम में बैठते हैं तो वहाँ तक वो एक आइडिया बन जाता है। जब हम पाँच या दस ऐसे की प्रैक्टिस कर लेते हैं तो अपने आप वो एक क्षमता विकसित हो जाती है कि हम एक अच्छा ऐसे वहाँ लिख पाएँ। तो आपको ये कोशिश करनी है कि हर संडे को या पंद्रह दिन में कम से कम एक दो ऐसे आप लिख के अपने आसपास जो सीनियर हैं, जो दोस्त हैं, जो आपको गाइड कर सकते हैं, उनको आप चेक करा पाओ, तो उसकी कोशिश करनी है। फिर आगे हम देखते हैं एग्रीकल्चर का मैंने एग्जांपल देने की कोशिश की है, कैसे इसमें जैसे यहाँ पे जो एग्जांपल है कि पंजाब और इसमें एग्जांपल दिया कि पंजाब हरियाणा में कैसे मतलब जल का जो दुरुपयोग किया है, हरित क्रांति की वजह से यहाँ पे कई नकारात्मक परिणाम देखने को मिले हैं। तो आपको हर एक पैराग्राफ में आप जो भी थीम लिख रहे हो, जो भी आप बहुत बात बोल रहे हो, उसका आपको एग्जाम्पल ज़रूर डालना है। एग्जाम्पल से ही आपका आंसर बहुत अच्छा लिखेगा। उसमें एक करंट एग्जाम्पल अच्छे होंगे तो और ज़्यादा मतलब उसमें आपके ऐसे में गहराई आएगी। फिर आप संसाधनों के बारे में लिख सकते हो। फिर बाद में जो ये कोशिश करनी है कि बहुत सारी समस्याएं हैं लेकिन हमारे पास समाधान ही है, समाधान भी है, क्योंकि एक जो सिविल सर्वेंट होता है उसका काम केवल समस्या गिनाना नहीं होता, उसका उसके पास समाधान भी होता है। और एसे का मुख्य मकसद यही है कि आपके जो विचार है ना वो जान पाए और समझ गहरी जो सूक्ष्मता होती है उसको आप समस्याओं को पहचानते हुए एक समाधान की ओर आप जाओ, ठीक है। फिर देखो यहाँ से दूसरा इसका बॉडी पार्ट का दूसरा पार्ट यहाँ से शुरू हो रहा है कि।